राजस्तान मिधानसभा चुनाव 2023 के लिए बीजीपी ने अपने पाचवे उमिद्वार सूची जारी कर दिया है इस लिस्ट में 15 प्रत्याशियों के नाम का एलान किया किया है वहीं दो मिद्वारों की टिकट भी बदले गए हैं लिस्ट के मुताबिक बेरुजगार युवां को वेगजुट कर लड़ाई लड़ने वाले युवा उपेन यादव को बीजीपी ने मैदान में उतारा है वहीं कुलायच से टिकट बदला गया है यहां देवी सिंग भाटे की बहु की जगा उनके पोते को बीजीपी ने टिकट दिया है इसके अलावा जैपूर में वसुंद्रा राज्य की करीबी बाबु सिंग राठोर, प्रलाद गुंजल और विजे बंसर को भी टिकट दिया गया है यहां देखें लिस्ट बीजीपी की पाजवे लिस्ट में हनुमान गड़ से अमित चोधरी, कुलाय से अन्शुमन सिंग भाटी, सरदार शहर से राजकुमार रिवान, शाहपुरा से उपेन यादव, सिविल लाइन से गुपाल शर्म, किशन पोल से चंद्रमोहन बटवार आदर्श नगर से रवी नैयर, भरतपुर से विजेब बंसर, राज खेरा से नीर्जा अशोक शर्मा, मसूदा से अभिशीक से, शेरगड से बाबु सिंग्रा ठोड, मावली से केजी पालिवार, पिपल्दा से प्रेमचंद गोचर, कोटा उतर से प्रलाद गुंचर, बार तीन सीटों पर प्रत्याशियों के नाम का इंतिजार है, ये सीटे हैं धौलपुर जिले की बाड़ी सीट, और बाड़ मेर जिले की बाड़ मेर और पच्पद्रा सीट, वहीं इस बार दो मिदवारों की टिकट भी बदले गए हैं, बारा अट्रू से सारी का चौजरी की ज किया है, वहीं कोलायत सीट से पूनम कवर भाटी की जगा, अन्शिमन भाटी को टिकट मिला है,